सब्सक्राइब कीजिए Smartphonekey चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों यदि आप Jan dhan खाता खुलवाना चाहते हो तो उसके लिए जो है ये आपको Jan dhan का अकाउंट ओपनिंग फॉर्म भरना होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप इस Jan dhan account opening form को भर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको आई वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये Jan dhan account opening form आप किसी भी बैंक में जाके इस Jan dhan account opening form को ले सकते हैं। यहाँ जो है आपको अपनी फ़ोटो लगा लेनी है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम ऑफ द ब्रांच। आप जिस ब्रांच में Jan dhan account खुलवाना चाहते हैं उस ब्रांच का यहाँ आपको नेम लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, विलेज या टाउन, आपका जो भी पड़ता है, विलेज पड़ता है तो यहाँ आप अपना विलेज का नेम लिखेंगे। यदि आपका टाउन पड़ता है तो यहाँ आप अपने टाउन का नेम लिखेंगे। इसी तरीके से आपका सब डिस्ट्रिक्ट जो भी है आपको यहाँ आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट लिख देना होगा। डिस्ट्रिक्ट, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है यानी कि आपका जो भी ज़िला पड़ता है वो यहाँ आपको लिख देना होगा। स्टेट, आपका जो भी स्टेट पड़ता है वो यहाँ आपको लिख देना होगा। इसके बाद आप नीचे जाएंगे, विलेज कोड, यदि आपको विलेज कोड नहीं पता है तो आप बैंक में जाके इस विलेज कोड को पूछ सकते हैं। नेम ऑफ द विलेज, यहाँ जो है आपको अपने विलेज का नेम लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एप्लीकेंट डिटेल, फुल नेम, आपका जो फर्स्ट नेम आता है वो यहाँ आपको लिख देना है। आपके नेम में जो मिडल नेम आता है वो यहाँ आप लिखेंगे। आपके नेम में जो लास्ट नेम आता है वो यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं मैरियल स्टेटस। यदि आपकी शादी हुई है तो यहाँ आपको मैरिड लिखना होगा। यदि आप सिंगल है तो यहाँ आप सिंगल लिखेंगे। जेंडर, यदि आप मेल है तो मेल पे टिक करेंगे, यदि आप फीमेल है तो फीमेल पे टिक करेंगे। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम ऑफ द फादर, यहाँ जो है आपको अपने फादर का नेम लिख देना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एड्रेस, यहाँ जो है आपको अपना एड्रेस लिख देना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पिन कोड, यहाँ जो है आपको अपना पिन कोड लिख देना होगा। मोबाइल नंबर, यहाँ जो है आपको अपना मोबाइल नंबर लिख देना होगा। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डेट ऑफ बर्थ, यहाँ जो है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख देनी होगी। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं आधार नंबर, यहाँ जो है आपको अपने आधार कार्ड का आधार नंबर लिख देना होगा। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पैन नंबर, यदि आपके पास पैन कार्ड है तो यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर लिख देना होगा, नहीं है तो आपको इस कॉलम को छोड़ देना है। इसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं मनरेगा जॉब कार्ड नंबर, यदि आपके पास मनरेगा जॉब कार्ड है तो यहाँ जो है उस कार्ड का नंबर यहाँ आपको लिखना होगा। यदि आपके पास मनरेगा जॉब कार्ड नहीं है तो आपको इस कॉलम को खाली छोड़ देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं ऑक्यूपेशन, आपका जो भी ऑक्यूपेशन है वो यहाँ आपको लिख देना होगा। जैसे कि मैं स्टूडेंट हूँ इसलिए मैंने स्टूडेंट लिखा है। इसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एनुअल इनकम, आपकी जो भी एनुअल इनकम है वो यहाँ आपको लिख देना होगा।
इसके बाद आपको नीचे आ जाना है। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं detail of asset owning house. यदि आपका खुद का घर है तो यहाँ आपको येस पे टिक कर देना है, नहीं है तो नो पे टिक कर देना है। ओनिंग फार्म, यदि आपकी खुद की खेती है तो यहाँ आपको येस पे टिक कर देना है। यदि आपके पास खुद की खेती नहीं है तो नो पे टिक कर देना है। यदि आपके पास जानवर है तो यहाँ आपको उन जानवरों की संख्या लिख देनी है। यदि आपके पास जानवर नहीं है तो नो पे टिक कर देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं existing bank account of family members household. यदि आपके परिवार में किसी का अकाउंट है तो उसकी जानकारी यहाँ देनी होगी। यदि अकाउंट है तो येस पे टिक कर अकाउंट नंबर उनका यहाँ लिखना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं किसान क्रेडिट कार्ड। यदि आपके पास किसान क्रेडिट कार्ड है तो येस पे टिक कर देना है, नहीं है तो नो पे टिक कर देना है। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं I request you to issue me a RuPay card. मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये जो रुपे कार्ड है ये एक डेबिट कार्ड है। इस रुपे कार्ड के ज़रिए आप इंडिया में कहीं भी डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। यदि आपको रुपे कार्ड चाहिए तो यहाँ आपको टिक कर देना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ जो है आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की सुविधा भी देखने को मिलती है। यहाँ जो है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की सुविधा पाँच हज़ार लिखी हुई है, मगर सरकार ने ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की जो सुविधा है वो दस हज़ार रुपये उसकी लिमिट कर दी है और ये इमरजेंसी पड़ने पर इस ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की सुविधा उठाई जा सकती है। यदि आपको सुविधा चाहिए तो यहाँ आपको टिक कर देना होगा। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और बात बता दूं कि आपको इस टर्म्स और कंडीशन को ज़रूर पढ़ लेना है कि इस ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के बारे में जितनी भी यहाँ से लेकर यहाँ तक कंडीशन दे रखी है आप इसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिक्लेरेशन। आपको इस डिक्लेरेशन को भी पढ़ लेना है। डिक्लेरेशन को पढ़ लेने के बाद यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। यहाँ जो है आपको अपना प्लेस लिख देना है। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डेट। आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नॉमिनेशन, यानी कि यदि आपको कुछ हो जाएगा तो जो आपके अकाउंट में वो पैसे होंगे वो किससे मिले। तो यहाँ आप जिसका नेम लिखेंगे, यदि आपका कुछ हो जाएगा तो जो आपके अकाउंट में पैसे होंगे जिसका आप यहाँ नेम लिख रहे हैं वो पैसे वो उसको मिलेंगे। तो यहाँ जो है नॉमिनी का नेम लिख देना है, आपका उसके साथ नॉमिनी के साथ यानी कि आपका रिलेशनशिप क्या है वो यहाँ आपको लिख देना है, नॉमिनी की एज लिख देनी है और यहाँ जो है नॉमिनी का नेम लिख देना होगा। यहाँ जो है आपको अपना सिग्नेचर कर देना है, यहाँ जो है आपको अपना प्लेस लिख देना है। जिस दिन आप इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आई हो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।